Hello everyone, welcome to Early Birds class, सफलता की क्लास। सम यूज़ करें या एनी, अगर आप भी कंफ्यूज होते हैं तब आज की क्लास में ये ड्रामा ख़त्म, बिल्कुल ख़त्म। एग्जाम्पल्स की हेल्प से बस कुछ रूल्स समझने हैं। क्लास के एंड में होमवर्क के क्वेश्चंस का आंसर कमेंट में सेंड करना है। So waiting for your response. Without any delay let's get started. Some and any दोनों ही डिटरमाइनर्स हैं और नाउन्स को क्वालिफाई करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। दोनों के यूज़ करने में बस थोड़ा सा डिफरेंस है, समझ लेते हैं। पहले सम के यूज़ को समझ लेते हैं। सम को अफर्मेटिव सेंटेंसेस में यूज़ किया जाता है। She bought some books at the book store. Please give me some rice. I shall be away for some time. Some का यूज़ अफर्मेटिव क्वेश्चंस में भी किया जाता है। जब अगर आप किसी से क्वेश्चन कर रहे हैं और एक्सपेक्ट करते हैं वो आपको आंसर पॉजिटिव में दे, will you lend me some money, अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं yes I lend you some money. Would you like some cake, yes I like some cake. Now use of any. Any को नेगेटिव सेंटेंसेस और क्वेश्चंस में यूज़ किया जाता है। I don't have any money. Have you read any novel, तो यहाँ पर यस पॉजिटिव आंसर की पॉसिबिलिटी बहुत कम होती है। इस रूल को बहुत अच्छे से समझना है। अभी हमने लास्ट सीखा कि एनी को हम नेगेटिव सेंटेंसेस में यूज़ करते हैं या इंट्रोगेटिव क्वेश्चंस में करते हैं, लेकिन यहाँ पर हम देखेंगे कि एनी को अफर्मेटिव सेंटेंसेस में भी यूज़ किया जा सकता है विद ए कंडीशनल मीनिंग, जहाँ पर एक कंडीशन हो। If you need any help just let me know. So यहाँ पर कंडीशन आ गई if. So if you need any help just let me know. इस तरह से हम एनी का यूज़ कंडीशनल सेंटेंस में कर सकते हैं। एनी के इस रूल को भी बहुत सिंसियरली समझ लेना है। एनी को उन क्वेश्चंस या सिचुएशंस में भी यूज़ किया जाता है जहां आंसर देने वाला क्वांटिटी या किसी चीज़ के एग्जिस्टेंस, इट मीन्स मतलब उसके होने के बारे में श्योर नहीं होता है। Do you have any plans for the weekend, क्या तुम्हारे पास वीकेंड के लिए कोई प्लान है? सो, यहाँ पर अब मुझे आंसर मिलना है। सो मे बी उनके पास कोई एक श्योर आंसर ना हो कि उन्होंने एक प्लान किया है कि नहीं किया है, तो ऐसी कंडीशन में भी हम एनी को यूज़ कर लेते हैं। Here is your homework. Send your answer through comment. Waiting for your response. Number of videos के लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, क्लिक कर कर देख सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं। आज की क्लास में कोई डाउट है मुझे कमेंट में राइट करें। Keep on learning with Early Birds class, सफलता की class. Best wishes, God bless you all.